जय हिंद दोस्तों। तो देखो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर हम बात करने वाले Bitgert Coin के बारे में, क्योंकि लोगों का क्वेरी है कि इसका प्राइस एक डॉलर चला जाएगा। काफ़ी सारे लोग ये कह रहे कि इसका प्राइस एक रुपये चला जाएगा। काफ़ी सारे लोग ये कह रहे कि Binance इसको लिस्टिंग कर देगा। तो आपके दिमाग में ये सभी बातें हैं, उसको निकाल दो। Bitgert Coin को कभी भी Binance लिस्ट नहीं कर सकता। मुझे नहीं लगता दूर दूर तक कोई चांस नहीं है कि Bitgert लिस्ट हो जाएगा Binance के अंदर। प्लस यहाँ पर आपको जो प्राइस को लेते हुए जो दिमाग में बातें घूम रही है, एक रुपीज एंड एक डॉलर वाली, उसे भी निकाल दो। गॉड ने इतना बड़ा आपको दिमाग दिया है, उतना तो सोचो कि इसकी सप्लाई कितनी है। इसकी सप्लाई है 16 डिजिट के अंदर। अब आप कहोगे सर इसकी सप्लाई 50 परसेंट पहले से बर्निंग है, तो 15 डिजिट लेके चलो। इसका आपको लगता है कभी इसका मार्केट के 15 डिजिट में होगा? बिल्कुल नहीं, निकाल दो दिमाग से, क्योंकि टोटल Cryptocurrency का मार्केट कैप अभी 12 डिजिट के अंदर है। यहाँ पर देखो 3, 6, 9 और 12 डिजिट के अंदर, उसके अंदर बिटकॉइन भी आ जाता है, इथेरियम भी आ जाता है। अभी टोटल क्रिप्टो मार्केट भी 15 डिजिट में नहीं हुआ, उससे पहले क्या Bitgert के अंदर 15 डिजिट हो जाएगा? बिल्कुल नहीं। मुझे पता है आप कमेंट में क्या लिखोगे। देखो भाई, लिखने से पहले सोचना, मैं आपके बारे में सोचता हूँ, फिर यहाँ पर वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। क्योंकि आज ये पंप हो रहा है तो मुझे ये लग रहा है कि लोग इसमें प्रॉफिट बना के निकल जाए और एक अच्छे कॉइन में एंट्री ले ले, इसलिए मैंने आज वीडियो बनाया है। जो सच्चाई है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। अब प्लस पॉइंट यहाँ पर बता दो आपको, ये तो पता चल गया कि इसका प्राइस कभी भी एक डॉलर या तो एक रुपीज़ भी नहीं जा सकता है। अब यहाँ पर दूसरा पॉइंट देखो कि इसने एक गड़बड़ की है यहाँ पर, जैसे कि इसने एक चेन बनाया था, Bitgert चेन लाइव, मतलब 15 फरवरी को इसका चेन लाइव हो चुका है। और इसका कहना यह है कि ये जो चेन है, इसके जो ट्रांजैक्शन है उसकी फीस काफ़ी कम होगी। देखो ये एक अच्छी बात है कि यहाँ पर इसने कहा कि इसकी फीस काफ़ी कम होगी और पर सेकंड एक लाख ट्रांजैक्शन होंगे, इसका कहना ये भी है। तो देखो भाई, देखते आगे। तो देखो भाई, देखते कि इसका यूज़ हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर देखो भाई, ये खुद उसकी चेन का यूज़ नहीं कर रहा है। यहाँ पर एक्सप्लोरर पर क्लिक करेंगे तो कौन सा चेन आ रहा है, ओपन होने देते। बीएससी स्कैन, मतलब कि Binance स्मार्ट चेन का ये यूज़ कर रहा है बंदा। ये टोकन Binance स्मार्ट चेन का यूज़ कर रहा है, अपनी चेन तो यूज़ कर नहीं रहा है। तो पहली खोट तो यहाँ पर पकड़ जाती है कि इसकी खुद की चेन है। कॉइन, कॉइन क्या होता है आप सोचो, इथेरियम अपनी चेन पर ट्रांजैक्शन होता है, फिर दूसरी चेन का यूज़ करता है। बिटकॉइन देखो अपना खुद का चेन है, तब जाके वो कॉइन है, बाकी तो टोकन है, दूसरी चेन पर निर्भर रहते, दूसरे चेन पर ट्रांजैक्शन होते, वो तो टोकन है, इसको हम कभी भी कॉइन नहीं बोल सकते। तो देखो भाई, इसका एक गलती पहला है कि इसकी चेन लॉन्च तो हुई बट ये खुद यूज़ नहीं कर रहा है। देखो आपको दूसरा एग्जाम्पल देता हूँ, बीटीटी।
ये रहा बीटीटी। अब बीटीटी ने कहा था कि हमने चेन लॉन्च हुआ, अब यहाँ पर बीटीटी ने कहा था कि हमने चेन लॉन्च किया, तो देखो भाई रियल में यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर एक्सप्लोरर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ट्रोन है, बीएससी है, या ए रहा B T T C scan dot com. इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो इसके ट्रांजैक्शन आपको दिखेंगे कि हाँ भाई इसके ट्रांजैक्शन तो हो रहे, B T T C scan इसका यूज केस भी हो रहा है, तो रियल में इसका चेन है। बट इसने जो चेन लॉन्च किया है कहीं भी यहाँ पर एक खुद यूज नहीं कर रहा है। पहली गलती तो ये है। दूसरी गलती है कि ये 16 डिजिट की सप्लाई है, उनमें से 50% बर्निंग है, ये बात अच्छी है, बट यहाँ पर अभी भी कॉइन मार्केट कैप यहाँ पर ट्रैक नहीं कर पा रहा है कि इसकी सर्कुलेट सप्लाई कितनी है, क्योंकि यहाँ पर वेरीफाइड नहीं है, यहाँ पर ब्लू टिक नहीं आ रहा है। ये यहाँ पर इसकी दूसरी गलती है। तो देखो भाई इस टोकन के अंदर मैं बताऊंगा कि इसके फाउंडर और टीम कभी भी सेल आउट कर सकती है, क्योंकि मुझे लग रहा है ये सर्कुलेट सप्लाई इसलिए वेरीफाइड नहीं है क्योंकि इसकी टीम के पास बहुत सारे टोकन होने चाहिए। अब देखते हैं टोकन, आ, अब देखते हैं कॉइन कितने किसके पास है। अब यहाँ पर होल्डर पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले नो एड्रेस मतलब कि इसको डेट कर दिया गया है, 57% बंद कर दिया है। अब ये 8% है इसके फाउंडर के पास होने चाहिए या तो इसके टीम के पास। ये 2% भी एक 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 एक, ये जो भी टोकन है ऊपर के जितने भी एड्रेस दिख रहे ये खुद लेके बैठे हुए, कभी भी सेल आउट कर सकते हैं और कभी भी ये टोकन को गिरा सकते हैं। अब इसका चार्ट देखते हैं, ये रहा इसका चार्ट। तो देखो भाई अभी भी कह रहा हूँ कि इसमें से 50% एग्जिट कर लेना चाहिए। मैं कोई एडवाइज़र नहीं हूँ, बट तो भी मेरे ओपिनियन के मुताबिक मेरे पास टोकन होते तो मैं 50% इसमें से एग्जिट कर लेता। डीप में आता है तो बाइंग करो, वापस से यही पॉइंट मतलब कि 0.6 टाइम जीरो थ्री डॉलर पर आता तो हम बाइंग करते, वरना नहीं करते, वरना यहाँ पर नुकसान होने के काफ़ी चांस है। ये अब मैक्सिमम मुझे लगता है कि इससे ऊपर नहीं जाएगा, zero point five time zero one six dollar से ऊपर अभी के हालात के मुताबिक मुझे नहीं लगता कि ये टोकन का प्राइस जा सकता है, उसके पहले ये टोकन को गिराया जाएगा। तो आपके पास टोकन है तो अभी ये ऊपर है, इसलिए मुझे लगा कि वीडियो बना के लोगों को इसमें से निकाल लूँ और एक अच्छे कॉइन में एंट्री दूँ। तो कोई अच्छा कॉइन पकड़ो, उसके अंदर एंट्री लो। देखो भाई bitcoin, Ethereum, Cardano, Ripple, Polkadot, Sand, Mana, Shiba को भी हम ले सकते हैं क्योंकि उसके पीछे काफ़ी सेलिब्रिटी है, विटालिक ब्यूट्रन है, एलोन मस्क है, प्लस उसकी कम्युनिटी मजबूत है। अब इसकी कम्युनिटी के बारे में बात करेंगे। देखो कम्युनिटी देखे तो अच्छा है, बट ये झूठ काफ़ी बोल लेते हैं, यही मुझे प्रॉब्लम आता है। इसकी कम्युनिटी देखते इसका ट्विटर अकाउंट यहाँ से हम देख लेते हैं, कम्युनिटी में यहाँ से आपको इसका ट्विटर अकाउंट देखने को मिल जाएगा।
तो देखो फ्रेंड्स, इस कॉइन की कम्युनिटी देखा जाए तो one lakh eighty one thousand जितने इसके फॉलोवर है। तो यहाँ पर देख सकते हो कम्युनिटी तो अच्छा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक लाख अस्सी हज़ार जितनी इसकी कम्युनिटी है। बट यहाँ पर अभी तक इसकी सप्लाई यहाँ पर ये वेरीफाइड नहीं कर पाए है कि कितनी सर्कुलेट में सप्लाई है। मतलब यही खोट है सबसे बड़ी। दूसरी खोट है कि इसकी चेन का कहीं मेंशन नहीं किया कि इसका चेन का ये लोग खुद यूज़ नहीं कर रहे, मतलब कि गड़बड़। इसका रोड मैप देख लेना, मैंने देखा है लंबा लंबा रोड मैप बना के रख दिया है। ये टोकन आप टेन एक्स कहते तो मैं मान जाता, बट एक रुपीज़ एक डॉलर दिमाग से निकाल लो, एक अच्छे कॉइन में एंट्री लो। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट में बिल्कुल बताएं। मुझे जो दिखा मैंने शेयर किया है। मेरे हिसाब से ये टोकन में प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, अभी भी मैं बोल रहा हूँ। Good bye.